अभी यह तो बगतमीजी होगी नशी प्रियंक का बता रही है उनंपर लगे एक एलिगेशन को बगतमीजी अभी यह तो बगतमीजी होगी नशीcen क्या यह इलिगेशन है उनके और S.R.K. के रूमर लिंक अप का या उनके और करीना की on and off catfight का या फिर किसी ongoing issue की controversy का हिस्सा होने का Well, ये allegation इन सब में से कोई भी नहीं है बलकि जिस बात को बक्तमीजी का नाम दे रही है प्रियंका वो जुड़ी है उनकी ही बहन परणीती चोपड़ा से जब हाल ही में आई ये खबर तो बनी काफी headlines जहां प्रियंका के closed sources का version भी आया ये कहकर कि प्रियंका एक बड़ी star है and she doesn't need a recommendation of someone who's just two films old But we believe in hearing it from the horse's mouth इसलिए we asked PC exclusively of what she thinks about these rumors तो उनका जवाब कुछ ऐसा आया ज्यादा कोक्स करने पर प्रियंका ने सारा दारोमतार YRF पे डाल दिया यानि कि अभी भी प्रियंका ने खुल कर कुछ भी नहीं बताया बस हमें YRF के statement की याद दिला दी But ask Priyanka if she would wanna be recommended by Parineeti in the future, she seemed hopeful वैसे हमें भी वो दिन दूर नहीं लगता Priyanka when Parineeti might just recommend you considering she has just won a national award जिसकी खुशी तो खुद आपने भी जाहर की थी So all those who want to create a tiff between these two sisters, turn around क्योंकि Priyanka ने साफ कह दिया है कि उनके और Parineeti के बीच कभी कोई rivalry नहीं आईगी सिंस वो उनकी बहन है अब ऐसे में अगर आप कहीं से भी इनके catfight की खबर सुने, don't you believe it cause then you might be the next batamiz on Priyanka's list For Kunal Mandikar, Zoom Mumbai